Hello everyone, welcome to Account Mantra. Let's make account easy and score full marks. Student, not for profit organisation के इस पार्ट में हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि यूजुअली आप देखेंगे पेपर में इस तरह का क्वेश्चन जरूर आता है जिसमें आपको रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट दिया जाएगा और इनकम एंड Expenditure अकाउंट बनाने को कहा जाएगा। आज हम लोग जो कर रहे हैं क्वेश्चन, वो क्वेश्चन नंबर है 44 टी एस ग्रेवाल 2020 का एडिशन। मैं अभी आपको जरा वो पेपर क्वेश्चन दिखाता हूं, उसके बाद हम उसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर 44 आपके सामने है। यह है from the following receipt and payment account of Jaipur Sports Club prepare income and Expenditure account. और उसने हमें रिसिप्ट्स दे रखी हैं, पेमेंट्स दे रखी हैं। आइए अब हम इसके बेसिस के ऊपर ये क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। स्टूडेंट, हमने ये इनकम एंड Expenditure अकाउंट के हिसाब से टेबल बना ली है जिसमें हमारे पास Expenditure है, इनकम है और है income and Expenditure account of Jaipur Sports Club for the year ended thirty first March 2020। अब हम receipt and payment account question में पढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन कौन सी आइटम कहां कहां के पर आएगी। पहली आइटम है इसके अंदर टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। मैंने बताया था रिसिप्ट एंड पेमेंट में जो बैलेंस ब्रॉट डाउन रहता है ये हमारा कैश और बैंक का बैलेंस रहता है और ये इनकम एंड Expenditure अकाउंट के अंदर हमारे किसी काम का नहीं होता, हम इसे अभी इग्नोर करते हैं। उसके बाद उन्होंने दे रखी है to entrance fees. Entrance fees हमें देना कितनी दे रखी है इन्होंने, हमें एंट्रेंस फीस देना दे रखी है। और जो सबसे मैं जो चीज बता रहा हूं आपको उसको बिल्कुल ध्यान में रख लीजिएगा कि रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट मैंने बताया था ये एक रियल अकाउंट होता है जिसके अंदर हमारे पास जितना भी पैसा आया होता है, चाहे वो इस साल का हो, पिछले साल का हो या आने वाले साल का हो, वो सारा का सारा पैसा रिसिप्ट भी लेती हैं और उसी हिसाब से सारी की सारी पेमेंट भी हम लोग करते हैं। लेकिन इनकम एंड Expenditure अकाउंट हमारा नॉमिनल अकाउंट होता है और इसके अंदर फॉर द ईयर के हम लोग जो खर्चे होते हैं और जो इनकम होती है उसी को अकाउंट फॉर करते हैं। तो हमारे पास इन्होंने दे रखा है सबसे पहले एंट्रेंस फीस, तो क्या रह गया बाई एंट्रेंस फीस। अब इसमें उन्होंने दे रखी है हमें 2018-19 की और 2019-20 की। हम कब कौन से साल का ये बना रहे हैं इनकम एंड Expenditure अकाउंट 2019-20 का, तो हम लोग इसमें 2018-19 के जो एंट्रेंस फीस है उसको हम लोग इग्नोर करते हैं और जो 2019-20 का है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज वो हम लोग यहां पे ले लेते हैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज।
दूसरा उन्होंने क्या देखा है? टू सब्सक्रिप्शंस इसके अंदर भी हमें 2018 19 19 20 और 20 21 का तीनों साल का दे रखा है। साथ में जरा देखेंगे आप कि 2019-20 के अंदर इन्होंने 90 परसेंट ये दे रखा है कि 2019-20 का जो अमाउंट आ रखा है वो 90 परसेंट आ रखा है और जो 90 परसेंट आ रखा है वो 90,000 आ रखा है। पर हम लोग अभी जो क्या लिखते हैं पहले? बाई सब्सक्रिप्शन। अब सब्सक्रिप्शन क्या है? 90 परसेंट। हम एक छोटी सी वर्किंग बना लेते हैं, यहाँ पे हम लोग लिख लेते हैं वर्किंग नोट। इसमें हम लोग क्या लिख रहे हैं? वर्किंग नोट। वर्किंग नोट में जरा क्या दे रखा है हमें? 90 percent subscription subscription is equal to rupees कितना है? 90,000। 90 परसेंट इतनी है तो 100 परसेंट कितनी होगी? बिल्कुल सिंपल मैथ के हिसाब से कैलकुलेशन है। 100 percent subscription will be equal to 90,000 divided by 90 into 100 कितनी हो जाएगी? Is equal to rupees one lakh. तो जो ये वन लाख का अमाउंट है वो हम लोग यहां लिख लेंगे वन लाख। तीसरा अमाउंट इन्होंने क्या दे रखा है? Life membership fees. Life membership fees क्या है? ये कैपिटल रिसीट है। कैपिटल रिसीट को हम लोग इनकम एंड Expenditure account के अंदर नहीं लेते हैं। कैपिटल रिसीट मतलब वन टाइम फीस है, ये लाइफ मेंबरशिप के लिए मिले हैं, तो इसलिए हम लोग इसको यहां अकाउंट फॉर नहीं करेंगे। इसके बाद क्या है? टू डोनेशन। हमारे पास क्या आ गया? बाई डोनेशन। जो डोनेशन का अमाउंट है वो हम लोग यहां ले लेते हैं। डोनेशन अमाउंट हमारे पास कितनी आ रखी है? एक लाख बीस हजार रुपए की। नेक्स्ट उन्होंने दे रखा है donation for tournament. Donation for tournament दे रखी है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज की। ये स्पेसिफिक पहले वाली थी हमारी जनरल डोनेशन, तो हमने यहां ले ली। अब स्पेसिफिक डोनेशन है तो इस स्पेसिफिक डोनेशन को हम लोग अभी रुक के देखते हैं क्या इसके अगेंस्ट स्पेसिफिक एक्सपेंसेस हैं, क्या इसके अगेंस्ट कोई और खर्चे या कैसे हमें इसको अकाउंट फॉर करना है बैलेंस शीट के हिसाब से या इनकम एंड Expenditure के हिसाब से। उसके बाद उन्होंने दे दिया subscription for government party. Subscription for governor party, ये भी एक स्पेसिफिक तरह का खर्चा है, अभी इसको भी हम लोग अकाउंट फॉर नहीं करते। इसके बाद इन्होंने दे दिया इंटरेस्ट ऑन आठ percent fix deposit, interest on आठ परसेंट फिक्स डिपॉजिट, ठीक है। अभी हम इसको भी जरा देखेंगे, जो मैं कह रहा हूं अभी इसको, क्योंकि इसके साथ जब हम लोग, हमें पूरा क्वेश्चन जरा पढ़ना, पढ़ना होता है, मैं तो खैर क्वेश्चन पढ़ चुका हूं, हमें पूरा क्वेश्चन पढ़ना होता है, पूरे क्वेश्चन के हिसाब से हमें इन चीजों को जरा देखना होता है, तभी हम लोग इसको ढंग से सॉल्व कर पाएंगे। To sale of old newspaper, sale of old newspaper, ठीक है, यहां हम लोग ले लेंगे by sale of old newspaper, कितना अमाउंट है, तीन सौ रुपए। हमारे पास इंटरेस्ट आना है तो हम लोग अभी लिख लेते हैं, इसका अमाउंट नहीं लिखेंगे, अमाउंट में कैलकुलेशन बताऊंगा आपको, उसके हिसाब से जरा देखिएगा। यही मैं कह रहा हूं, ये क्वेश्चन के अंदर कैश है जो हमें देखने होते हैं कि ये अमाउंट का, अ, अ, जो अमाउंट हमने लेना है वो इसमें किस हिसाब से आ रहा है। To interest eight percent fix deposit, eight percent interest हमने ले लिया इसे। Sale of old sports material, sale of old sports material के अंदर बुक वैल्यू कितनी दे रखी है इन्होंने, बारह सौ रुपए, और उसकी सेल वैल्यू कितनी दे रखी है, पांच सौ रुपए। तो इसका मतलब क्या है हमारा, हमने बारह सौ रुपए की चीज पांच सौ रुपए में बेची है, इसका मतलब हमारे को लॉस है। तो लॉस हमारा इनकम साइड में नहीं आएगा, लॉस हमारा एक्सपेंस साइड में आएगा। तो जब Expenditure मैं इसके अंदर आपको लिखवाऊंगा तब हम लोग इसको वहां जाना लिखेंगे, अभी हम इसको मार्क कर लेते हैं। To locker rent, locker rent हम लोग इसमें ले लेते हैं क्योंकि ये हमारी इनकम है, बाई लॉकर रेंट। अब यहां पे इन्होंने क्या दे रखा है, this include six hundred rupees for अठारह टू थाउजेंड एटीन नाइनटीन। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि income and expenditure account for the year account होता है, तो इसमें उस साल के जो ईयर हमारा 2019-20 का है केवल उसी के इनकम और केवल उसी के Expenditure हमें अकाउंट फॉर करने हैं। और इसके अंदर आठ सौ रुपए क्योंकि हमारे पास अठारह उन्नीस के आ रखे हैं, तो वो हम इसमें से अठारह सौ उन्नीस के आठ छह सौ रुपए माइनस कर लेंगे और हमारे पास अमाउंट रह जाएगा six thousand two hundred rupees. ठीक है स्टूडेंट, अब हम लोग पेमेंट साइड पे आते हैं। पेमेंट साइड के अंदर इन्होंने दे रखा है बाई रेंट, तो हम लोग यहां पे ले लेते हैं टू रेंट। अभी इस पर भी इन्होंने दे रखा है include fifteen thousand rupees for two thousand eighteen nineteen, दो हजार अठारह उन्नीस के लिए हमने इसमें से पंद्रह हजार रुपए दे रखे हैं। फिर हम इसे एक्सक्लूड करेंगे और देखेंगे कि दो हजार उन्नीस बीस के लिए हमारा रेंट कितना है। That means sixty thousand minus fifteen thousand rupees, that is forty five thousand rupees.
कितना रेंट हो गया? Rupees sixty thousand minus rupees fifteen thousand. ये फिफ्टीन थाउज़ेंड जो है अठारह उन्नीस का है, टोटल रेंट रिसीट में से हमने उसको कम कर लिया। दूसरा खर्चा है हमारा इंश्योरेंस प्रीमियम। इंश्योरेंस प्रीमियम कितना है हमारा? साठ हज़ार रुपए। उसमें से अगले साल के लिए जो प्रीपेड इंश्योरेंस है वो हमारा 2020-21 का उन्होंने दे रखा है पंद्रह हज़ार रुपए, तो ये भी हम इसमें से माइनस करेंगे। हम लोग लिखेंगे टू इंश्योरेंस प्रीमियम, फिर दोबारा से रुपीज सिक्सटी थाउज़ेंड जो इन्होंने हमें पेमेंट अकाउंट में दे रखा है, माइनस एडवांस का हमारा जो इंश्योरेंस प्रीमियम है पंद्रह हज़ार रुपए का, वो माइनस करेंगे और वो माइनस करने के बाद अमाउंट जो हमारे पास रह जाएगा वो फिर रह जाएगा फोर्टी फाइव थाउज़ेंड रुपीज। जो नया अगली पेमेंट उन्होंने दे रखी है स्पोर्ट्स इक्विपमेंट। स्पोर्ट्स इक्विपमेंट क्या है? हमारी कैपिटल पेमेंट है। कैपिटल पेमेंट को हम लोग इनकम एंड Expenditure अकाउंट में नहीं लिए थे क्योंकि हमने इक्विपमेंट परचेज किए हैं। उसके बाद क्या है? फर्नीचर। फर्नीचर के अंदर हमारे पास अमाउंट दे रखा है इन्होंने सिक्सटी थाउज़ेंड रुपीज का, पर इन्होंने हमें ये नहीं बता रखा कि ये डेप्रिशिएबल है या नहीं है और इसके ऊपर किस रेट के हिसाब से डेप्रिसिएशन लगेगा। तो हम लोग अभी इसको ये मान के चलते हैं कि ये डेप्रिशिएबल नहीं है और इसके ऊपर कोई डेप्रिसिएशन नहीं देते, क्योंकि हमें क्वेश्चन में इन्होंने कहीं भी लिख के नहीं दिया हुआ कि इसके ऊपर डेप्रिसिएशन लगना है। का फर्नीचर आप जानते ही हैं कैपिटल Expenditure है, तो कैपिटल Expenditure भी हमारा इसमें Expenditure नहीं है, नहीं आएगा। By eight percent fix deposit, हमने रिसीप्ट साइड में देखा था हमारे पास इंटरेस्ट आ रखा था एट परसेंट फिक्स डिपॉजिट उन्होंने क्या दे रखा है एक लाख बीस हजार रुपए। जो डिपॉजिट है वो भी हमारा क्या रहता है, कैपिटल पेमेंट रहती है, तो कैपिटल पेमेंट हमने इसमें कंसिडर नहीं करनी, लेकिन जो इसका इंटरेस्ट है वो रेवेन्यू नेचर का है, तो रेवेन्यू नेचर के हिसाब से हमें इंटरेस्ट कैलकुलेट करके लेना है। इन्होंने क्या दे रखा है, फिक्स डिपॉजिट हमने कब किया, फर्स्ट सितंबर अक्टूबर 2019। फिक्स डिपॉजिट अमाउंट क्या है, ये वर्किंग नोट आ जाएगा हमारे पास दोबारा से, वर्किंग नोट, इसमें फिक्स डिपॉजिट एफडी कितना दे रखा है हमें, एक लाख बीस हजार रुपए। रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, rate of interest R O I कितना है, एट परसेंट। इंटरेस्ट कितना आ जाएगा हमारे पास इसके अंदर, छह महीने के लिए है क्योंकि एक अक्टूबर से लेके इकतीस मार्च तक के लिए, तो इंटरेस्ट कैलकुलेशन कितनी हो जाएगी, फोर सिक्स मंथ तो ये इंटरेस्ट कैलकुलेशन कितनी हो जाएगी? एक लाख बीस हज़ार रुपए into eight percent into six month divided by twelve. कितना अमाउंट हो जाएगा हमारे पास ये? अगर हम लोग इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये हमारा कितना हो जाएगा? ये आ जाएगा हमारा forty eight forty eight hundred. कितना इंटरेस्ट का अमाउंट आ जाएगा हमारे पास? Forty eight hundred is equal to rupees forty eight hundred. तो ये फोर्टी एट हंड्रेड मैंने एट परसेंट इंटरेस्ट के अंदर यहाँ पर ले लिया। हमें ये नहीं देखना कि कितना आ रखा है, क्योंकि क्या रहता है, जब हम लोग बैलेंस शीट बनाते हैं तब हम देखते हैं कि हमारे पास आना था अड़तालीस सौ रुपए, आए हैं चौबीस सौ रुपए, तो चौबीस सौ रुपए जो बैलेंस है वो हमारा रिसीवेबल है जो एसेट साइड में आएगा। लेकिन वो मैं आपको तब कराऊँगा जब हम आगे बैलेंस शीट करेंगे। उसके बाद इन्होंने दे रखा है टूर्नामेंट एक्सपेंसेस। मैंने आपको बताया था वहाँ पे हमारे पास क्या था, donation for tournament. Donation for tournament हमारे पास कितनी थी, पचास हजार रुपए, और ये टूर्नामेंट एक्सपेंसेस हमारे पास कितने हैं, टेन थाउजेंड रुपीज। लेकिन ये क्या है हमारे पास, ये एक स्पेशल फंड के हिसाब से आ रखे हैं। जब स्पेशल फंड के हिसाब से आते हैं तो हम इसको क्या करते हैं, हम इसको बैलेंस शीट में लेके जाते हैं और वहाँ पे टूर्नामेंट फंड में से डोनेशन फॉर टूर्नामेंट जो हमारे पास आई है उसमें से ये टेन थाउजेंड रुपीज कम करके वहाँ पे हम लोग इसको दिखाएँगे। इसके बाद हमारे पास क्या रखा है, बुक्स। बुक्स क्या है हमारी, ये भी हमारी कैपिटल एक्सपेंडिचर्स हैं। क्या है हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर्स हैं, कितने के, बीस हजार रुपए के। तो इसको भी हम लोग यहाँ पे नहीं लेंगे। उसके बाद न्यूज़पेपर है वन थाउजेंड रुपीज के। ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टूडेंट ये जो न्यूज़पेपर है, हम सेल ऑफ न्यूज़पेपर भी जो है यहाँ लिया था, न्यूज़पेपर हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं है तो हम लोग इसको टू न्यूज़पेपर करके एक्सपेंडिचर अकाउंट में दिखाएँगे। टू न्यूज़पेपर कितना है, one thousand rupees. Next item हमारे पास क्या है, printing stationery. Printing stationery खर्चा होता है nineteen thousand rupees. To printing and stationery ये हमारा एक्सपेंस है और कितना अमाउंट दे रखा है, नाइनटीन थाउजेंड रुपीज। तो ये नाइनटीन थाउजेंड रुपीज हमने यहाँ कर दिया। उसके बाद बैलेंस है ना दे रखा है। अब मैंने आपको जो ना याद हो, आपको मैंने कहा था कि हमारे पास एक sale of old sports material है पाँच सौ रुपए की, जिसकी बुक वैल्यू थी बारह सौ रुपए। That means उसके ऊपर लॉस लिया है। तो लॉस हम लोग जो ना कहाँ लिखते हैं, एक्सपेंडिचर के अंदर। कहाँ लिखते हैं उसके अंदर, एक्सपेंडिचर में। एक्सपेंडिचर में कैसे लिखते हैं, to loss on sale of sports material.
और ये कितना है? बारह सौ रुपए माइनस अमाउंट कितना लिया था हमने, उसका हमारे पास आया था पांच सौ रुपए minus five hundred rupees, that means seven hundred rupees का हमारे पास लॉस है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद हमारे पास बैलेंस कैरी डाउन आ जाता है जो कैश एंड बैंक का बैलेंस है और उससे हमें कुछ नहीं करना। अब हम लोग यहां पर क्या रह जाएगा हमारे पास लास्ट में, सरप्लस या एक्सपेंस। हम लोग अभी कैलकुलेट करते हैं कि हमारे पास इनकम का जो हम लोग देख रहे हैं, अभी हमारे पास इनकम ज्यादा आ रखी है, एक्सपेंडिचर कम है, तो इसका मतलब क्या रहेगा हमारे पास, to surplus means excess of income over expenditure. ये income, excess of income over expenditure है, पर यहां हम लोग टोटल करने के बाद इसको बैलेंसिंग फिगर लेंगे। तो हमारे पास यहाँ इनकम साइड का टोटल कितना आ जाता है, जब हम टोटल करते हैं तो ये हमारे पास आ जाता है two lakh eighty one thousand three hundred rupees. ठीक है, दोनों साइड में हम लोग ना बराबर जो है ना टोटल ले लेते हैं two lakh eighty one thousand three hundred rupees. ये करने के बाद जो हमारे पास सरप्लस रह जाता है उसमें से जो अमाउंट मैं माइनस कर दूं, कितना amount minus, ninety plus twenty, one lakh ten thousand, one lakh ten thousand seven hundred rupees अगर मैं उसमें से माइनस कर दूं तो मेरे पास कितना अमाउंट रह जाएगा, one lakh ten thousand seventy rupees में अगर इसमें से माइनस करूं तो मेरे पास क्या रह जाएगा, one lakh seventy thousand six hundred rupees, one lakh seventy thousand six hundred rupees. ये हमारा सरप्लस है और इस हिसाब से हमने ये इनकम एंड Expenditure account बना लिया है। फ्रेंड्स, ये income and Expenditure account usually हमारे पास, आ, पेपर में जरूर आता है बनाने के लिए। तो हमने इसमें किन किन चीजों का ध्यान दे, देना है वो मैंने बताया। पहले हमने रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट को कंप्लीट पढ़ना है, उसमें जहां जहां पर कैपिटल एक्सपेंडिचर है वहां हमने सी करके कैपिटल मार्क कर लेना है। जहां पे हमारे रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है और हमें यह देखना है कि उस साल के, केवल उस साल के इनकम और उस साल के एक्सपेंडिचर ही हमें इनकम एंड Expenditure अकाउंट में लेने हैं। और जहां वर्किंग हमारे पास होनी है वहां पे हमें वन टू थ्री करके मार्किंग कर लेनी है, ताकि हम लोग आगे उसकी वर्किंग नोट के अंदर वर्किंग करके उसकी कैलकुलेशन का amount income and Expenditure account में डालें। इससे हमारा क्वेश्चन बिल्कुल ठीक निकलेगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपनी बुक में से कुछ और क्वेश्चन करने की प्रैक्टिस करें, और अगर आपको कहीं कोई दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में मेरे को लिख के बताएं। मैं आपको पर्सनली हर क्वेश्चन का आंसर करके बताऊँगा और समझाऊँगा उसके अंदर कि वहाँ पे क्या कैच है जो कहीं हमसे जना रह गया और उस कैच को अगर हम लोग देख लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन बिल्कुल ठीक हो जाता है, जो हमें आगे पेपर करने में बहुत ही आसानी जना देगा और हमारे से गलतियाँ नहीं होंगी, क्योंकि हमारा जो एम है वो बच्चों हमारा एम है hundred out of hundred marks. इसलिए मैंने इसका जो टाइटल दे रखा है वो भी होता है let's make account easy and score full marks. तो हमारा एम जो है वो फुल मार्क्स स्कोर करने का है, वही हम लोग करके रहेंगे। ठीक है बच्चों, अब अगली क्लास में मैं और इनकम एंड Expenditure का कुछ क्वेश्चन कराऊँगा आपको और उसमें भी देखेंगे हम लोग कि उसमें और क्या कैच है जो हमें देखने हैं, समझने हैं और उस हिसाब से हमें काम करना है। Thank you very much for this watching this video. और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में आप इसके ऊपर कमेंट जरूर दें ताकि मैं आपको और बेटर वे में समझा सकूँ अगर कहीं जरूरत हो तो। Thank you very much.